आप सभी को मेरी ओर से करवा चौथ की ढेर सारी शुभकामनाएँ। आज मैं आपको बताने जा रही हूँ करवा चौथ पूजन की सिंपल विधि। आज का दिन बहुत ही शुभ माना जाता है। आज के दिन सभी महिलाएँ अपने पति की लंबी उम्र के लिए करवा माता से प्रार्थना करती है और पूरे दिन निर्जल उपवास रखती है। तो चलिए विधि स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले आपको क्या करना है, चौकी पे लाल कपड़ा बिछा देना है। उसके बाद आपको माता जी की स्थापना करनी है। अगर आप फोटो लाए हो तो दीवार पे चिपका दीजिए और कैलेंडर है तो दीवार पे खड़ा कर दीजिए। और फिर हमें स्थापित करना है करवा, मिट्टी का करवा यहाँ बहुत ही शुभ माना जाता है। इसमें हमें भरना है शुद्ध जल। आप चाहे तो डिज़ाइन वाले करवे भी ला सकते हैं। कभी कभी इसमें से पानी नीचे छूटता है, इसलिए मैंने छोटी सी प्लेट रखी है नीचे। और अब हमें करवे पे नाड़ासरी बाँध देनी है कुछ इस तरीके से। अगर स्वास्तिक नहीं बना हो तो बना दीजिए। फिर हमें करवे में चार सरे लगा देने हैं कुछ इस तरीके से, जो भी उसमें गैप दिया है उसमें। और ऊपर हमें रख देने हैं चावल। खाली नहीं छोड़ना है ऊपर रखे हुए दिए को। ये करवे के साथ ही आपको दिया मिल जाएगा। और साथ में हमें फ़ोटो के साथ ही गणेश जी दिए हुए हैं, इसलिए हम अलग से स्थापित नहीं करेंगे। और यहाँ मैं रख रही हूँ पतासे। करवा चौथ में इनके बहुत ही महत्व है, तो आप ज़रूर रखें। इनके करवे भी आते हैं तो आप वो भी स्थापित कर सकते हैं। साइड में मैंने रख दिए है आटा। अगर आपके पास गेहूँ नहीं है तो आप आटा रख सकते हैं, बाद में उसे गाय को ज़रूर खिला दे। अब हमें माता को चढ़ाना है सारा श्रृंगार का सामान। ये पूरा सेट आपको मिल जाएगा मार्केट में। आप पाँच या सात चीज़ें चढ़ा सकते हैं अपनी पसंद से। एक थाली में उसे सजा के माता जी को ज़रूर चढ़ा दे। फिर यहाँ मैं ले रही हूँ चुनरी। अगर आपने फ़ोटो लगाई है तो चुनरी ऊपर नहीं रहेगी, इसीलिए ऊपर कुछ इस तरीके से माता को दिखा दीजिए। फिर इस तरीके से नीचे उसे सेट कर दीजिए, तो माता जी की ही चुनरी रहेगी। और अब यहाँ मैं ले रही हूँ दूसरे कलश में पानी, शुद्ध पानी लेना है इसमें। और यहाँ मैंने लिया है नाड़ासरी और तीन बार शुद्धिकरण करना है। अगर आपके पास आप नाड़ासरी से भी शुद्धिकरण कर सकते हो या तो फिर फूल से कर सकते हो। तो मैंने यहाँ नाड़ासरी का इस्तेमाल किया है। बाद में यहाँ मैं ले रही हूँ नारियल। ज़रूरी नहीं है आप नारियल स्थापित करें, अगर आपने पहले से नहीं किया हुआ तो आप ये स्टेप ना करें। नहीं, अब मैं नारियल ज़रूर स्थापित करती हूँ, इसलिए कलश पे कुछ इस तरीके से नारियल हम सजा देंगे और कलश में भी और नारियल पे भी हम नाड़ासरी बांध देंगे। उसके बाद बारी आती है प्रसाद की, तो करवे पे ज़रूर प्रसाद रखें और अलग से गणेश भगवान को भी प्रसाद चढ़ाए। तो यहाँ पे गणेश भगवान जी के लिए भी मैंने लड्डू रख दिया है और दीपक भी मैंने जला दिया है। शुद्ध घी का दीपक जलाना है आपको यहाँ पे। फिर करवा चौथ व्रत का शुरुआत करनी है आपको। माता जी से कहना है अब अभी से मैं पूरे दिन का निर्जल उपवास की शुरुआत कर रही हूँ, तो मेरा उपवास सफल जाए इसकी प्रार्थना कीजिए। और अगर आप किताब लाए हैं करवा चौथ की तो वो भी साइड में रख सकते हैं कुछ इस तरीके से। और अब बारी आती है तिलक की तो सबको कुमकुम का या फिर सिंदूर का तिलक कर दीजिए। करवा माता को करना है और आपने करवा चौथ की कहानी तो पढ़ी ही होगी, उसमें सात भाई होते हैं तो सभी को आपको तिलक करना है। जितने भी देवी देवताएँ हैं सबको अच्छे से तिलक कर दीजिए, बड़ी ही नम्रता से, प्यार से। तिलक करते वक्त मन में पूरी श्रद्धा के साथ इस उपवास का आरंभ करें। करवा चौथ का व्रत बहुत ही शुभ माना जाता है सभी औरतों के लिए और सभी औरतें अपने पति की लंबी उम्र की कामना करती है। साथ ही में आपने जो किताब की स्थापना की है उसमें भी तिलक कर दीजिए। और नाडासरी रात को जब आपको उपवास खोलना है उससे पहले आपको तीन बार नाडासरी से इस तरीके से घुमा लेना है, उसके बाद ही उपवास चांद को देख के खोलना है। तो ये थी करवा चौथ की विधि।